हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं chapter number 4 recent trends in service sector आपके कॉमर्स सब्जेक्ट में Semester 2 में, जहां पे आज हम देखने वाले हैं क्रेडिट कार्ड के बारे में। ऑलरेडी जितने लेक्चर्स हो चुके हैं, अगर आपके रेफ़र करने के बाकी है तो आपको उसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, अब बैंकिंग सेक्टर के रिलेटेड जो हम स्टडी कर रहे हैं, क्या क्या Recent Trends आए हुए हैं उसमें, तो वहाँ पे हमने एटीएम देख लिया, डेबिट कार्ड के बारे में पढ़ लिया। अब आज हम स्टार्ट करते हैं क्रेडिट कार्ड के बारे में। ठीक है, अब ये क्रेडिट कार्ड वर्ड तो हमने बहुत सुना ही होगा, यूज़ भी किया होगा काफ़ी सारे लोगों ने क्रेडिट कार्ड। ठीक है, क्रेडिट कार्ड यूज़ करके हम क्या करते हैं, पेमेंट करते हैं, शॉपिंग करते हैं। ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें करते हैं, फीस पेमेंट किया, शॉपिंग किया, कुछ सर्विस लेने गए हम, होटल में गए, क्रेडिट कार्ड से हम पेमेंट कर सकते हैं काफ़ी सारी चीज़ों का। ठीक है, जैसे डेबिट कार्ड से करते हैं वैसे ही क्रेडिट कार्ड से। लेकिन अब इन दोनों में डिफरेंस क्या होने वाला है कि जो डेबिट कार्ड हम यूज़ करते हैं उसमें हमने क्या देखा था कि वहाँ पे पैसे कहाँ से कटते हैं, हमारे अकाउंट में जो बैलेंस है वहाँ से पैसे कटते हैं। ठीक है, तुम्हारे अकाउंट में जितना भी बैलेंस है वहाँ से तुम शॉपिंग करते जाओ। ठीक है, बैलेंस ख़त्म हो गया उसके आगे तुम डेबिट कार्ड यूज़ नहीं कर सकते। लेकिन अब in case of credit card क्या होने वाला है, बैंक क्या करती है, हमें कुछ क्रेडिट लिमिट प्रोवाइड करती है। ठीक है, वो जो क्रेडिट लिमिट हमें बैंक देती है वो क्रेडिट लिमिट यूज़ करके, मतलब उस लिमिट तक हम क्या करते हैं, पेमेंट कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, उससे बियॉन्ड हम नहीं कर सकते। अब वो जो क्रेडिट लिमिट हमें दी गई है तो वो पैसे क्या हो जाते हैं, वो पैसे हमारे अकाउंट में नहीं है। ठीक है, हम क्या कर रहे हैं वहाँ पे बैंक के पैसे यूज़ कर रहे हैं। मान लो बैंक ने हमें अलाउ किया है कि आपको 1 लाख तक का क्रेडिट लिमिट मिलेगा, तो आप 1 लाख तक के शॉपिंग कर सकते हो, 1 लाख तक के आप पेमेंट कर सकते हो। ठीक है, उससे बियॉन्ड आप नहीं यूज़ कर सकते। अब क्या हो गया यहाँ पे, तो हमने बैंक के पैसे यूज़ किए एंड हमने शॉपिंग कर लिया है, पेमेंट कर दिया है। अब क्या होगा आगे कि at the end of the month क्या होगा, बिल आएगा हमारे पास कि आपने कितने कितने खर्चे किए। ठीक है, कितना अमाउंट आपने स्पेंड किया है क्रेडिट कार्ड यूज़ करके। उसके बाद क्या होगा, वो अमाउंट आपको आपने बैंक को रीपे कर देना है। ठीक है, तो ये हो जाता है क्रेडिट कार्ड। तो अब इसका फ़ायदा क्या हो गया हमें कि हमारे अकाउंट के पैसे तो यूज़ नहीं हुए, हमने क्रेडिट कार्ड यूज़ करके पेमेंट किया, मतलब बैंक के पैसे हमें यूज़ करने मिले, बैंक ने हमें कुछ क्रेडिट दिया जो हमने यूज़ कर लिया। ठीक है, अब ये जो बैंक हमें क्रेडिट कार्ड देगी, ठीक है, हम उस बैंक के पैसे यूज़ कर रहे हैं, क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हैं। अब ऐसे ही बैंक तो नहीं दे देगी, सारे ही कस्टमर को तो नहीं देगी, सारे ही लोगों को तो नहीं देगी। तो बैंक कैसे देगी? वो बैंक क्रेडिट वर्दीनेस देखेगी पर्सन की या कस्टमर की, ठीक है। क्रेडिट वर्दीनेस का मतलब क्या हो जाएगा कि वो पर्सन जिसे क्रेडिट कार्ड इश्यू करना है वो पर्सन पैसे वापस कर पाएगा या नहीं, उतनी उसकी कैपेसिटी है या नहीं, उसे हम बोलेंगे क्रेडिट वर्दीनेस, ठीक है। तो बैंक क्या करेगी, देखेगी कि भाई उस पर्सन की इनकम कितनी है, ठीक है, उसके पास आ, क्या असेट है, इनकम कितनी है, उसके बेस पे उसकी क्रेडिट वर्दीनेस डिसाइड की जाएगी एंड उसके बाद बैंक क्या करेगी, क्रेडिट कार्ड इश्यू करेगी, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या बताया गया है। A credit card is a payment card issued to users as a system of payment, ठीक है। क्या इश्यू किया जाता है? पेमेंट कार्ड इश्यू किया जाता है as a system of payment. Now it allows the card holder to pay for goods and services. The issuer of the card creates a revolving account and grants a line of credit to the customer or user. देखिए यहाँ पे क्या बताया उन लोगों ने, था इश्यूअर। अब इश्यूअर कौन हो जाता है? बैंक हो जाएगी, ठीक है। बैंक कार्ड इश्यू कर रही है मतलब इश्यूअर बैंक हो जाएगी। The issuer of the card creates revolving account. अब वो क्या करेगी, कस्टमर का एक अकाउंट बनाएगी, रिवॉल्विंग अकाउंट मतलब वो अकाउंट चलते ही रहेगा कंटिन्यू, ठीक है। कस्टमर ने पैसे स्पेंड किए, एवरी मंथ उसे बिल जाएगा, कस्टमर वापस उसे रीपे कर देगा। रिवॉल्विंग अकाउंट जो चलता रहे, रिवॉल्विंग अकाउंट क्रिएट करेगी bank and grants a line of credit, ठीक है। और क्या उसे प्रोवाइड करेगी? लाइन ऑफ क्रेडिट, मतलब कुछ क्रेडिट लिमिट उसे प्रोवाइड करेगी। मतलब ऐसा नहीं है कि कस्टमर को क्रेडिट कार्ड मिल गया मतलब वो पैसे यूज़ करते ही जाएगा, खर्चे करते ही जाएगा, ऐसा नहीं है। उसे बेस्ड ऑन उसकी जो क्रेडिट वर्दीनेस है उसके हिसाब से उसे क्रेडिट लिमिट प्रोवाइड की जाएगी, उसके हिसाब से ही वो खर्चे कर सकता है, पेमेंट कर सकता है। तो the issuer of the card creates revolving account and grants a line of credit to the customer और user. The line of credit enables the user to make payment to a merchant. अब ये जो लाइन ऑफ क्रेडिट इश्यू की गई, जो क्रेडिट लिमिट दी गई कस्टमर को, वो यूज़ करके वो पर्सन क्या कर सकता है, पेमेंट कर सकता है टू मर्चेंट या वेंडर, जहाँ से भी वो शॉपिंग कर रहा है उसे वो पेमेंट कर सकता है। तो ये कुछ देखा हमने क्रेडिट कार्ड के बारे में।
आगे देखते हैं एडवांटेजेस ऑफ क्रेडिट कार्ड। अब ये क्रेडिट कार्ड के फ़ायदे क्या-क्या है। सबसे फर्स्ट तो आ गया हमारा कन्वीनियंस, बराबर। हमें कैश कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, चेकबुक भी कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत कन्वीनियंट है ये हमारे लिए। हमारे पास एक खाली कार्ड है और वो यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, तुरंत ही फटाफट से पेमेंट कर सकते हैं। हमें टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि हम कितने कैश लेके आए हैं या कैश हमारे पास है या नहीं, ठीक है, वो सारी चीज़ें हमें सोचनी नहीं पड़ती है। तो the main benefit of credit card holder is convenience compared to debit card and check. A credit card allows short-term credit to the customers who need not calculate the balance in her account before each transaction. अब क्या बताया उन लोगों ने, compared to debit card and check, credit card allows short term credit. Short term credit यहाँ पे उन लोगों ने बताया है। ये शॉर्ट टर्म क्यों बताया है, मंथली, मोस्टली मंथली बिल आता है क्रेडिट कार्ड का एंड कस्टमर को उसे रीपे कर देना होता है। ज़्यादा एक साल या दो साल तक आप क्रेडिट यूज़ नहीं करते हो, ठीक है। इसके लिए कैसी लोन है, कैसा क्रेडिट है, शॉर्ट टर्म हो जाएगा। Now who need not to calculate balance in his her account before each transaction, ठीक है। अगर हम कैश कैरी करते हैं, चेक कैरी करते हैं या फिर डेबिट कार्ड यूज़ करते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें सोचना पड़ता है कि भाई हमारे पास कितना बैलेंस है, ठीक है, उससे हम आगे खर्चा नहीं कर सकते। लेकिन क्रेडिट कार्ड के केस में क्या हो जाता है, वो कैलकुलेशन हमें करने की ज़रूरत नहीं होती है। हमारे पास जितना क्रेडिट लिमिट हमें प्रोवाइड किया गया है वहाँ तक का हम खर्चा कर सकते हैं। However, the total amount to be paid to the merchant does not exceed the maximum credit line for the card. ठीक है, जितना भी आप पेमेंट कर रहे हो वो कार्ड के लिए जो लिमिट प्रोवाइड किया गया है उससे आगे नहीं जाना चाहिए, ठीक है, वहाँ तक कि आप स्पेंड कर सकते हो। तो ये सबसे फर्स्ट एडवांटेज हो गया कन्वीनियंस। रिवॉर्ड्स के बारे में, अब जब भी हम क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करते हैं, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते हैं, तो क्या होता है, मर्चेंट्स हमें कुछ रिवॉर्ड्स प्रोवाइड करते हैं। कभी कभी आपने देखा होगा कि कोई कोई ऑफर्स चलती है, जैसे कि मान लो कोई मोबाइल नया आया है या कोई और चीज़ें आई है, तो उस टाइम क्या होता है, <clears throat> फेस्टिवल टाइम पे भी जो ऑनलाइन शॉपिंग की जो ऑफर्स होती है वहाँ पे क्या होता है कि क्रेडिट कार्ड के लिए कुछ अलग से उन लोग फ़ायदे बताते हैं कि अगर आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करोगे तो ये बेनिफिट है, ठीक है। तो क्या होता है, रिवॉर्ड्स मिलते हैं अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो तो। तो देखिए, many credit card offers a package of rewards and benefit for which instance For instance, credit card and can offer reward points may be redeemed for cash or for products. User of credit card can get special discount as compared to those who make cash payment. देखिए, जो लोग क्रेडिट कार्ड यूज़ करके पेमेंट करते हैं ऑनलाइन, उनको ज़्यादा बेनिफिट या स्पेशल डिस्काउंट्स दिए जाते हैं कंपेयर टू जो लोग कैश पेमेंट करते हैं उनके। या फिर और भी क्या फ़ायदे हैं कि जो लोग क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं उन्हें क्या मिलता है, रिवॉर्ड्स मिलते हैं या रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं, ठीक है, जिन्हें वो रिडीम करके और कुछ शॉपिंग कर सकते हैं। तो ये एक फ़ायदा हो जाता है क्रेडिट कार्ड यूज़ करने का। Now special discounts are offered by <coughs> petrol pumps for fuel restaurant, petrol थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है। Special discounts are offered by petrol pumps, fuel, restaurant, hotels, air tickets etcetera. ठीक है, देखिए ये सारी चीज़ों के लिए अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो तो आपको रिवॉर्ड्स दिए जाते हैं। अगर आप कैश नहीं पे कर रहे हो, क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हो तो तो ये हो जाता है फ़ायदा। एक तो रिवॉर्ड मिलता है अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हो तो। Now next is benefit to merchants. अब जो मर्चेंट है, जो वेंडर है, जिसके पास से हमने शॉपिंग किया है और जिसको हम पेमेंट करने वाले हैं क्रेडिट कार्ड यूज़ करके, उसके लिए भी बहुत फ़ायदा हो जाता है। क्यों फ़ायदा होता है? हमने देखा था चेक के बारे में, हमने देखा था कि अगर हम चेक के थ्रू पेमेंट करते हैं तो क्या हो जाता है, उसे वेट करना पड़ता है चेक ऑनर होने तक। ठीक है, वो पर्सन चेक मर्चेंट जाके बैंक में चेक डालेगा, फिर चेक क्लियर होगा, पैसे आएंगे, तब तक उसे वेट करना पड़ता है। कभी कभी चेक डिसऑनर भी हो जाता है। लेकिन in case of credit card क्या होने वाला है, वो श्योर है कि भाई मुझे पैसे अभी के अभी मिल ही जाएंगे। ठीक है, जिस भी बैंक का क्रेडिट कार्ड है उसके पास से मेरे अकाउंट में पैसे आ जाएंगे, भले ही बैंक को वो कस्टमर बाद में पैसे दे या ना दे, रीपे करे या ना करे, पर मर्चेंट के पास पैसे श्योरली आ जाते हैं। तो benefit to the merchant. For merchant, a credit card transaction is often secure than check payment. This is because the issuing bank commits to pay the merchant the moment the transaction is authorized, regardless of the customer defaulting on the credit card payment. ठीक है, एक बार कस्टमर ने कार्ड यूज़ करके पेमेंट करना चाहा, वो पेमेंट ऑथराइज हो गया तो मर्चेंट के अकाउंट में बैंक में से पैसे चले जाते हैं। ठीक है, फिर भले ही at the end of the month customer payment नहीं कर रहा है बैंक को, कस्टमर डिफ़ॉल्ट करता है, वो बात अलग है, लेकिन मर्चेंट को पैसे मिल जाते हैं। ठीक है, तो ये एक बेनिफिट हो जाता है मर्चेंट्स के लिए कि उनको पेमेंट सिक्योर हो जाता है उनका।
ना fourth one is protection of purchases. अब ये प्रोटेक्शन ऑफ परचेसेस क्यों कहा गया है? अब क्रेडिट कार्ड यूज़ करके हम बहुत सारे परचेसेस कर रहे हैं, ठीक है, बहुत सारा शॉपिंग हमने किया। अब कभी-कभी ऐसे हो गया कि हमारा बिल मिसप्लेस हो गया, ठीक है, कुछ गुड्स हमने ख़रीदा, बिल मिसप्लेस हो गया, ठीक है, एंड वो गुड्स में कुछ मान लो प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। अभी हमें उस गुड्स के लिए वो बिल चाहिए, कुछ कंफर्मेशन, कुछ प्रूफ चाहिए हमें कि हमने शॉपिंग किया था या हमने पेमेंट किया था मर्चेंट को। तो क्या हो जाता है, अगर आपने क्रेडिट कार्ड यूज़ करके पेमेंट किया हुआ है तो उस क्रेडिट कार्ड का जो स्टेटमेंट रहेगा वहाँ से आपको वो डिटेल मिल जाती है कि आपने किसको पेमेंट किया हुआ है, ठीक है, एक आपको वहाँ पे प्रूफ मिल जाता है। तो protection of purchases, credit card may also offer you additional protection of something you have bought is lost, damaged और स्टोलन। आपने कुछ चीज़ खरीदी है जो खो गई, डैमेज हो गई या फिर चोरी हो गई, तो उसके लिए ये आपको हेल्प करता है, ठीक है। Both your credit card statement and the credit card company can vouch for the fact that you have made purchase if the original receipt is lost or stolen. ठीक है, जो गुड्स आपका डैमेज हुआ है या खो गया है, अगर उसकी रिसिप्ट भी आपके पास नहीं है, खो गई है, तो आप क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट के थ्रू आप देख सकते हो उसमें से कि आपने किसको पेमेंट किया हुआ है। In addition, some credit card companies offer insurance on large purchases. <clears throat> देखिए, कुछ कुछ कंपनीज ने तो और एक भी फैसिलिटी देना चालू कर दिया है। बहुत सारे आप परचेसेस करते हो बड़े बड़े, तो आपको साथ ही पे इंश्योरेंस फैसिलिटी भी मिलेगी। मतलब यहाँ पे गुड्स लॉस्ट हो गया, डैमेज हो गया, ठीक है, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, इंश्योरेंस कंपनी पैसे रिकवर करके दे देगी, जो लॉस हुआ है वो रिकवर करके दे देती है, ठीक है। चलिए, तो ये एक और एडवांटेज हो गया क्रेडिट कार्ड यूज़ करने का। Now fifth one is emergencies. अब क्रेडिट कार्ड का सबसे बड़ा फ़ायदा एक ये है, इमरजेंसी के टाइम पे ये आपको बहुत काम लगता है। मान लो कोई प्रॉब्लम हो गई है अचानक से, जब आपके पास कैश ज़्यादा अवेलेबल नहीं है और उस टाइम आपको पेमेंट्स करने हैं, तो आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करके फटाफट से उस टाइम पेमेंट कर देते हो, ठीक है। आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि भाई मेरे पास कैश नहीं है या फिर मेरे अकाउंट में बैलेंस कम है। जहाँ पे डेबिट कार्ड के केस पे होता है, जितना अकाउंट में बैलेंस हो उतना ही आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो वो भी टेंशन यहाँ पे लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ आपको इमरजेंसी हो गई है तो आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करके फटाफट से पेमेंट कर सकते हो और बाद में जब मंथली बिल आता है फिर आप उसे रीपे कर देते हो, ठीक है।
तो emergencies, credit cards can also be useful in times of emergency. For instance, if there is an accident or breakdown of your car and you need and you need money to face emergency situation, the credit card may come to the rescue. ठीक है, ये तो उन लोगों ने सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि ऐसी कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, एक्सीडेंट या ब्रेकडाउन या कुछ और भी हो जाए, तो उस केस में क्या होता है, आप फटाफट से कार्ड यूज़ करके सारे ही पेमेंट कर सकते हो। <clears throat> Now next is universal acceptance. Credit card को भी क्या किया जाता है, यूनिवर्सली एक्सेप्ट किया जाता है। मान मतलब कि आप अदर कंट्रीज़ में भी जाते हो तो वहाँ पे भी आप वो कार्ड यूज़ करके पेमेंट कर सकते हो। ठीक है, वहाँ पे भी आपको कैश कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। Now most of the credit cards are accepted internationally. This means a holder of credit card can use it for make purchases within the country as well as in international market, subject to a certain limit. ठीक है, कार्ड को यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस होता है, मतलब within country and outside country भी आप यूज़ कर सकते हो, सब्जेक्ट टू सर्टन लिमिट। वो जो लिमिट आपको प्रोवाइड की गई है उतने लिमिट तक आप क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो ये कुछ हमने देख लिए एडवांटेजेस क्रेडिट कार्ड के बारे में। अब डिसएडवांटेजेस देखते हैं कि भाई नुकसान क्या-क्या होते हैं क्रेडिट कार्ड यूज़ करने के। तो सबसे पहला आ गया आपका यहाँ पे ओवर स्पेंडिंग। क्रेडिट कार्ड आता है तो आपके दिमाग में तुरंत ही आना चाहिए ओवर स्पेंडिंग, क्योंकि क्या हो जाता है, क्रेडिट कार्ड जब हम यूज़ करते हैं तो हमें हमारे अकाउंट बैलेंस तक तो लिमिटेड रहना नहीं है। क्रेडिट कार्ड में तो क्या हो जाता है, हमें जो क्रेडिट लिमिट दी गई है वहाँ तक का हम शॉपिंग कर सकते हैं। तो हमें क्या होता है कि चलो ज़रूरत नहीं है वैसी चीज़ भी हम ख़रीद लेते हैं, हमें अच्छा लग गया, पसंद आ गया तो हमने ले लिया। ठीक है, कोई चीज़ कॉस्टली है, मतलब हम उस चीज़ लेने के कैपेबल नहीं है, ठीक है, तो भी हमें क्या लगता है कि चलो ठीक है ना, क्रेडिट कार्ड तो है हमारे पास, बाद में जब बिल आएगा तो हम अरेंज करके भर देंगे। ठीक है, तो क्या होता है, हम ये सोच के ज़्यादा महंगी चीज़ भी ले लेते हैं और जो जो चीज़ की ज़रूरत नहीं है वो चीज़ भी हम ख़रीद लेते हैं। मतलब क्रेडिट कार्ड क्या करता है, आपको इनकरेज करता है ज़्यादा से ज़्यादा खर्चे करने के लिए, ओवर स्पेंडिंग करने के लिए। मतलब ज़रूरत नहीं है वो चीज़ें भी आप ले लेते हो, ओवर स्पेंड कर देते हो। तो ये एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज हो, होता है। काफ़ी सारे लोग इसी रीज़न की वजह से क्रेडिट कार्ड लेना पसंद नहीं करते हैं। ठीक है, credit cards can be dangerous for individuals who are not Good at budgeting, ठीक है। जो पर्सन <clears throat> बोलते हैं ना कि बिंदास सारी चीज़ें ले लेते हैं, खर्चे कर लेते हैं, ठीक है, बजट के बारे में नहीं सोचते हैं, वैसी चीज़ों के लिए, वैसे लोगों के लिए क्रेडिट कार्ड डेंजरस हो सकता है, ठीक है। क्यों डेंजरस? क्रेडिट कार्ड से खर्चे कर करके कर करके क्या हो जाता है, फिर जब बिल आता है तो वो लोग पे नहीं कर पाते हैं, या तो फिर वो पे करने के लिए कहीं और से लोन लेना पड़ता है, एंड ऐसा करने से वो पर्सन के ऊपर कर्जा हो जाता है, डेप्ट क्रिएट हो जाता है, ठीक है, इसीलिए डेंजरस कहा गया है। <clears throat> The temptation is very easy to overspend because you don't need to pay for your purchases upfront. अगर हम कैश दे रहे हैं तो क्या होता है, हम अपफ्रंट पेमेंट कर रहे हैं, मतलब देख रहे हैं कि हाँ भाई हमारे इतने कैश जा रहे हैं। क्रेडिट कार्ड में तो क्या होता है, कार्ड स्वाइप कर दिया, हो गया, पेमेंट हो गया, ठीक है। उस टाइम आपको ज़्यादा टेंशन नहीं आता है कि मैंने ओवर स्पेंडिंग कर दिया है। Regardless of how much money is actually in your bank account, you can make purchases up to your maximum credit card limit. Somehow, signing a piece of paper at the time of purchase doesn't always feel like you are actually spending money. This is exactly mentality that the credit card companies want users to adopt. ठीक है, क्रेडिट कार्ड कंपनी के लिए बहुत अच्छी बात हो जाती है कि चलो हमारे कस्टमर्स ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा करें तो हमारे लिए ही अच्छा होगा, ठीक है। उन्हें उन पैसों पे क्या हो जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है। Specially the youngsters become compulsive buyers. ठीक है, क्या हो जाता है यंगस्टर के लिए उन लोगों ने बोला है, specially the youngster become compulsive buyers and tend to overspend because of the ease of using credit card. Credit card use करना बहुत इजी पड़ जाता है, इसके लिए मोस्टली यंगस्टर्स ज़्यादा इसे यूज़ करते हैं एंड ओवर स्पेंडिंग कर दे कर देते हैं। Cards can encourage the purchasing of goods and services people do not need or cannot really afford. देखिए, जिसकी ज़रूरत नहीं है वैसी चीज़ भी ले लेते हैं एंड जो अफोर्ड नहीं कर सकते वैसी चीज़ भी ले लेते हैं। Now second disadvantages, high interest rates and increased debt. अब यहाँ पे अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो तो उसका जो इंटरेस्ट रेट कंपनी लगाती है वो बहुत ही हाई रहता है, ठीक है। आपने पेमेंट तो कर दिया, परचेसेस तो कर दिए, शॉपिंग तो कर दिया, लेकिन जब उसका बिल आता है, अगर आप उसे रीपे नहीं कर पाते हो तो उसके ऊपर जो आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ता है वो कुछ ज़्यादा ही रहता है, ठीक है। एंड क्या करता है वो आपको डेप्ट क्रिएट करता है।
उसके लिए फिर क्या होता है, आपको वो पे करने के लिए कहीं और से पैसे अरेंज करने पड़ते हैं और कोई भी इंसान हो जो पे नहीं कर पाता है उसके लिए डेप्ट हो जाता है, लायबिलिटी क्रिएट हो जाती है। Credit card companies charge you an enormous amount of interest on each balance that you don't pay off at the end of each month. The interest rate on unpaid balance is about 20% per annum. देखिए इंटरेस्ट रेट कैसा होता है, हायर हो जाता है अगर आप पे नहीं कर पाते हो तो इतना हाई इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ता है। This is how the credit card companies make their money and this is how most people in India and other countries get into debt and even bankruptcy. मतलब पर्सन एकदम लॉस में आ, जा, आ जाता है, सारा ही असेट भी उसका चला जाता है क्रेडिट कार्ड बिल पे करने में अगर वो ध्यान नहीं रखेगा तो। अब यहाँ पे थर्ड जो डिसएडवांटेज हम पढ़ने वाले हैं वो है क्रेडिट कार्ड फ्रॉड के बारे में। अब हम जो क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं वहाँ पे काफ़ी सारे फ्रॉड भी हो सकते हैं। अभी किस तरीके से होते हैं, सबसे पहला तो ये कि हमारे क्रेडिट कार्ड की जो इन्फॉर्मेशन रहती है, जब भी हम कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, कोई पेमेंट करते हैं, हमने कार्ड यूज़ के यूज़ करके कोई शॉपिंग किया या कोई सर्विस ली, उस टाइम पे at the time of payment तो हम क्या करते हैं, वहाँ पे सारी ही इंफॉर्मेशन हमें देनी पड़ती है। जब हम कार्ड यूज़ करते हैं तो सारी ही इंफॉर्मेशन वहाँ पे जाती है, ठीक है, रिलेटेड टू हमारे कार्ड। तो कभी-कभी क्या हो जाता है, वो इंफॉर्मेशन अगर गलत पर्सन के हाथ में लग जाती है तो उसका मिसयूज़ हो सकता है, ठीक है, और फ्रॉड भी होने के चांसेस होते हैं। एंड हमारे अकाउंट से हक, हमारे अकाउंट में क्या हो जाता है, फिर हमारा तो बिल वहाँ पे बढ़ जाता है और हमें आ, हम फ्रॉड का शिकार हो जाते हैं, ठीक है। एंड और एक चीज़ क्या हो सकती है कि अगर क्रेडिट कार्ड हमारा चोरी हो जाता है या फिर मिसप्लेस हो जाता है तो भी फ्रॉड होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जिसके की जिसके भी हाथ में वो कार्ड लग जाता है फिर वो पर्सन क्या होता है कि ज़रूरी नहीं है वो पर्सन अच्छा ही हो और अच्छे से लॉयल रहेगा, वो उसका गलत यूज़ भी कर सकता है, ठीक है। लेकिन उस केस में एक चीज़ हम क्या कर सकते हैं, हम बैंक में जाके तुरंत बता सकते हैं कि हमारा कार्ड चोरी हो गया है या फिर हमारा कार्ड खो गया है। तो क्या हो सकता है, क्या कर सकती है बैंक, फिर उस कार्ड को ब्लॉक कर देती है ताकि जिस भी पर्सन के हाथ पे वो कार्ड चला गया है वो पर्सन उस कार्ड को फिर यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। तो देखते हैं क्रेडिट कार्ड फ्रॉड के बारे में। <clears throat> Like cash, sometimes credit cards can also be stolen.
They may be physically stolen if you lose your wallet, or someone may steal your credit card number from a receipt over a phone और from a website. देखिए, ये सारी जगहों से भी ऐसे हो सकता है कि आपकी क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स लीक हो जाए। And use your credit card fraudulently. कोई भी पर्सन, कोई पर्सन ऐसा हो जो गलत काम करना चाहता है, वो ऐसा कर सकता है, आपका कार्ड की इंफॉर्मेशन लेके वो गलत तरीके से यूज़ कर सकता है। Now the good news is that unlike cash, if you realise your credit card और number has been stolen, you can report it immediately to the issuing company or bank, and the issuing company will block the credit card and therefore misuse of your credit card will not take place. ठीक है, अ, ये एक अच्छी बात होती है। अगर क्रेडिट कार्ड, अ, मिसप्लेस हो जाता है या चोरी हो जाता है तो हम क्या कर सकते हैं, उसे ब्लॉक करवा सकते हैं तुरंत ही बैंक में या कंपनी में इन्फॉर्म करके। तो ये था एक हमारा disadvantage related to credit card. अब नेक्स्ट हम देखते हैं पेपर वर्क। अब ये पेपर वर्क क्या होता है? क्रेडिट कार्ड के केस में हमें क्या करना पड़ता है, पेपर वर्क करना पड़ता है। मतलब कि हमने जितने भी ट्रांजैक्शन किए हैं क्रेडिट कार्ड यूज़ करके, वो सारे ही ट्रांजैक्शन का प्रूफ हमें मेंटेन करना पड़ता है, सारे ही पेपर्स मेंटेन करने पड़ते हैं। एंड जब क्रेडिट कार्ड का बिल आता है हमारे पास मंथली, तो हम क्या कर लेते हैं, चेक करते हैं उसे एवरी ट्रांजैक्शन के साथ, ताकि हमें गलत चार्ज ना किया जाए। ठीक है, कभी-कभी ऐसे हो सकता है कि गलती से हम, अ, कोई एक्स्ट्रा चार्ज, अ, ट्रांजैक्शन के लिए चार्ज हो सकते हैं। तो अगर हम पेपर वर्क अच्छे से करते हैं तो ये चीज़ें नहीं होती है। Now there is some paperwork involved in case of credit cards. The credit card holder needs to save receipts and check them against statement each month. देखिए क्या करना है, जितने भी ट्रांजैक्शन आप करते हो उसकी रिसिप्ट आपको संभाल के रखनी है एंड एवरी मंथ जब उसका बिल आता है क्रेडिट कार्ड का, तब आपको क्या करना है, उस बिल के अगेंस्ट उस रिसीट्स को चेक कर लेना है, सारे ही ट्रांजैक्शन को बिल में चेक कर लेना है। Now this is a good way to ensure that the credit card holder is not overcharged. ठीक है, हम एक बार कंफर्म कर लेते हैं खुद को कि हमें कोई, अ, एक्स्ट्रा ट्रांजैक्शन के लिए जो हमने किया ही नहीं है उसके लिए चार्ज ना किया जाए। ठीक है, हमें ओवर चार्ज ना किया जाए। तो ये हो जाता है पेपर वर्क। अ, क्रेडिट कार्ड आप यूज़ तो करते हो लेकिन आपको पेपर वर्क भी साथ ही में करना पड़ता है। Now next is hidden cost.
अब ये हिडन कॉस्ट क्या होता है? हमें ऐसे लगता है कि भाई क्रेडिट कार्ड है तो हमें कैश कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, हमें बहुत सारे फ़ायदे हैं, ठीक है, ये बात बराबर है, बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन काफ़ी कुछ हिडन कॉस्ट भी होती है जो हम पे करते हैं लेकिन हम उन पे ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। अब ये हिडन कॉस्ट क्या हो जाती है कि एक तो आप अगर टाइमली पेमेंट नहीं करते हो, ठीक है, मंथली जो आपका बिल आता है आप टाइमली पेमेंट नहीं करते हो तो उस पर इंटरेस्ट लगता है, ठीक है, एंड पेनल्टी या फीस हम बोल सकते हैं कि वो भी लगती है अगर आपने टाइम पे पेमेंट नहीं किया है तो, या तो फिर पेमेंट करना भूल गए हो, पूरे के पूरा पेमेंट आपने मिस कर दिया है तो आपको चार्जेस या फीस भी लगती है। तो ये सारी क्या हो जाती है, हिडन कॉस्ट हो जाती है जो हम क्रेडिट कार्ड यूज़ करते टाइम ध्यान में नहीं देते हैं, ध्यान नहीं रखते हैं, ठीक है। हमें ऐसे लगता है कि क्रेडिट कार्ड यूज़ करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन सामने हमें कॉस्ट भी लग जाती है। The interest rate is not the only cost of a credit card. A fee may be charged if the card holder is late in making monthly payment और मिस it all together. देखिए, अगर आपने लेट पेमेंट किया है या फिर आपने टोटली मिस कर दिया है, ठीक है, आप पेमेंट करना रह गया या भूल गए, तो क्या हो जाता है, आपको फीस भरना पड़ता है। Now the card holder may also have to pay a penalty if the credit limit is exceeded. Plus आपने अगर आपका लिमिट एक्सीड भी कर दिया, 1 लाख का लिमिट आपको दिया गया था, उसके ऊपर आपने वन लाख ट्वेंटी थर्टी का ट्रांजैक्शन कर दिया, लिमिट को आपने एक्सीड कर दिया, तो भी आपको पेनल्टी भी भरनी पड़ सकती है। So the card holder should make keep a track of spending and always pay the bills on time. ठीक है, अगर आप अपने स्पेंडिंग पे, मतलब आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करके जो भी पेमेंट्स कर रहे हो उस पर कंट्रोल रखते हो एंड मंथली टाइमली पेमेंट अगर आप करते हो तो ही क्रेडिट कार्ड आपके लिए यूज़फुल है, वरना ये आपको कॉस्टली हो जाता है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा एक disadvantage, hidden cost. Now next is results in debt. अब ये रिजल्ट्स इन डेप्ट क्यों कहा गया है? डेप्ट का मतलब क्या हो, होता है सिंपल लैंग्वेज में, कर्जा हो जाना। ठीक है, हमारे ऊपर कर्जा हो गया, हमें पैसे किसी को पे करने हैं, वो हमारे लिए डेप्ट हो जाता है। अब क्रेडिट कार्ड यूज़ करना कभी-कभी इंसान के लिए डेप्ट क्रिएट कर देता है। अब क्या होता है, क्रेडिट कार्ड हमने लिया है, ठीक है, हमें क्या होता है, मंथली पेमेंट करना होता है। पूरे मंथ तो हमने आसानी से यूज़ कर लिया, शॉपिंग कर लिया, क्रेडिट कार्ड यूज़ करके पे, पेमेंट कर दिए काफ़ी सारे। अब at, at the end of the month क्या होने वाला है, बिल आएगा। अगर आप वो बिल नहीं भर पाते हो, ठीक है, तो प्रॉब्लम हो जाती है। अब वो बिल भरने के लिए कभी-कभी लोग क्या करते हैं, किसी और से पैसे उधार लेते हैं या कहीं और से लोन ले लेते हैं, ठीक है, वो लेके फिर क्रेडिट कार्ड का बिल भरते जाते हैं। तो वैसे करते करते इंसान के ऊपर क्या होता है, डेप्ट क्रिएट होते जाता है, ठीक है। एक डेप्ट लायबिलिटी को भरने के लिए आप दूसरा डेप्ट क्रिएट करते हो, उसके लिए तीसरा करते हो, और धीरे धीरे क्या हो जाता है, डेप्ट ट्रैप में वो इंसान फंस जाता है। इसलिए यहाँ पे बताया है कि क्रेडिट कार्ड यूज़ करना results in debt. The use of credit card results in debt. Some of the credit card users make undue use of credit card. अब ये undue use of credit card मतलब ज़रूरत नहीं है वैसी चीज़ें हम ख़रीदते हैं जो रिक्वायर्ड नहीं है, जो हमारी कैपेसिटी से बाहर की है, ठीक है। Undue use of credit card and they they fail to repay the money utilized to the credit card company. This may lead problem to the credit card users. क्या होता होता है, प्रॉब्लम क्रिएट करता है ये क्रेडिट कार्ड यूज़र के लिए, वो एक डेप्ट ट्रैप में फंस जाता है, ठीक है। तो ये हमने देख लिए क्रेडिट कार्ड यूज़ करने के नुकसान क्या क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या क्या है, ठीक है बच्चों। तो अब आगे का हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you so much.